अगर मैं आपसे पूछाँ कि आपकी फेवरिट पाकिस्तानी आक्रस कौन है तो मुस्ती लोग हानियामेर का नाम लेंगे और लेना भी चाहिए क्योंकि आक्ट्रेस एक उंदा कालाकार होने के साथ साथ फन लविंग भी है हमारे अलावा एक ऐसे सेलेबिटी भी हैं जिने हानिया बेहत पसंद है हम उने अक्सार एक साथ हांग आउट करते देखते हैं एक दूसरे के पोस्ट पर कमिच करते वे भी देखते हैं नमस्कार मैं हुनविंच रुवास्तव और आज हम बात करेंगे हानिया और उनकी रापर बेस्ट्रेंड की आउटी शूर कि इस इंट्रोड़क्शन से आप समझ गए होंगे कि हम किस रापर बेस्ट्रेंड की बात कर रहे हैं जी हाँ सर हम बात कर रहे हैं हाने आमिल और बादशा के बीच में काई बार इनके रिलेशनशिप में होने के रूमर्स सामने आये थे फ्रांस को यकीन था कि ये एक दूसरे को डेट कर रहे हैं लेकिन फाइनली आक्रस ने एक इंटर्व्यू में इस बात का जवाब दे दिया इनके देटिंग रूमर्स तब स्टार्ट हुए जब देसेंबर में बादशा के साथ उनकी पिक्चर इंटेनेट पर बार लोगे फोटोस देकर फांस भी ये सोचने पर मजबूर हो गए थे कि क्या ये दोनों दूसरे को डेट कर रहे हैं रीसिंटली आक्रस से जब एक इंटेव्य में पूछा गया कि कुछ लोगों को लगता है कि आप रापर के साथ रिलेशन्शिप में हैं तो हान्या ने कहा कि बादशा उनके बहुत अच्छे दोस्त है हान्या ने आगे कहा कि प्रॉब्लम सर्फ इतनी है कि मैं मैं अगर मैं शादी शुदा होती तो ये सब अफाहों में नहीं पढ़ती और बच जाती हान्या ने आगे ये भी बताया कि उनके और बादशा की दोस्ती इंस्टेग्राम कि थ्रू हुई आपका क्या रियाक्षन है हान्या की इस कंपेशन पर कमेंस में जरूर बताएं आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद